क्या आप भी जुआ खेलते हैं लेकिन जीत नहीं पाते हैं? कभी-कभी जीतते हैं लेकिन जीता हुआ पैसा भी हार जाते हैं। तो जुआ खेलने से पहले बस रात को सोते समय एक लौंग यहाँ छुपा दीजिएगा, फिर सुबह जहाँ भी मन करे वहाँ जुआ खेलने चले जाइएगा, फिर देखिएगा चमत्कार, जुआ में आप जीत करके माले माल हो जाएंगे, रोडपति से करोड़पति बन जाएंगे। क्योंकि ये जो लौंग का चमत्कारी totka है बहुत ही शक्तिशाली है, बहुत ही पावरफुल है, जो कि आजमाया हुआ है। इस totka को अब तक जिसने भी किया है जीत करके माले माल हो गया है, रोडपति से करोड़पति बन गया है। इस totka को मैंने आज ही सुबह में और आज से सात दिन पहले ही मैंने इसका उपयोग बहुत सारे लोगों के साथ में किया, लेकिन सब कोई जीतकर ही मेरे पास आए। कोई एक घंटा खेला तो दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, यानी कि पचास साठ हज़ार के अंदर ही अंदर जीतकर आया। लेकिन आया। यदि आप भी जीतना चाहते हैं जुआ में तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, समझिएगा और जहां भी समझने में दिक्कत लगेगा तुरंत नीचे कमेंट में आप अपना समस्या, अपना नाम जरूर लिखिएगा, मैं समाधान कर दूंगा और मैं आशीर्वाद भी दे दूंगा, जिससे कि आप जुआ में जीत करके माले माल हो जाएंगे, आपका सब दुख दूर हो जाएगा। देखिएगा आपको करना क्या है। सबसे पहले दिन में जब ही बारह बजता है, एक बजता है, दो बजता है, दोपहर के टाइम में एक लौंग आप लीजिएगा जो कि साबुत फूल वाला होना चाहिए और इसको लेकर के आप धो लीजिएगा। धोने के बाद उस पानी को कहीं मत फेंकिएगा। जिस रूम में आप सोते हैं उस रूम के चौकी होगा, पलंग होगा, जिसके ऊपर आप सोते हैं उसके ठीक नीचे बीचों वाले भाग में ज़मीन पे रख दीजिएगा। फिर आप जो काम करते हैं वो काम करने चले जाइएगा, लेकिन लौंग को अपने पास में ही रखिएगा। और जब भी अपने पास में लौंग को रखिएगा इस बात को ध्यान रखिएगा, आप जब भी पर पेशाब करने जाइएगा इस लौंग को लेकर के कहीं भी निकाल करके शुद्ध स्थान पर रख दीजिएगा। फिर पैर को हाथ को अच्छे से धो करके फिर इस लौंग को उसी समय उसी जगह रख लीजिएगा पर्स पॉकेट में। फिर कुछ देर बाद शाम होगा, जब ही संध्या ढलता है उस समय में क्या कीजिएगा, आप लेकर के लौंग को खाना पीना खा करके जाइएगा अपने रूम में। जिस रूम में आप सोते हैं, जिस रूम में आप गिलास के पानी को रखे हैं लौंग को धो करके, जैसे ही उस रूम में जाइएगा गिलास के पानी को लेकर के थोड़ी सी मात्रा में अपने शरीर के ऊपर इस प्रकार से इस प्रकार से छिड़काव मार लीजिएगा। जैसे छिड़काव मार लीजिएगा, आप लौंग को इस प्रकार से अपने दाएं हथेली में रखिएगा, उस पानी में भिगो करके डुबा करके अपने सर से सात बार घुमाइएगा अपना नाम लेकर के, जीवे जीत की बारी बोल करके। जैसे ही इतना हो जाए अब क्या करना है ध्यान से देखिएगा। इस लवंग को इस प्रकार से फिर से हाथ में रखे, अपने सामने रखे, उत्तर दिशा में घूमे, दक्षिण दिशा में घूमे, पूरब दिशा में घूमे, इसी प्रकार से चारों दिशा में घूमते घूमते आपको इष्ट भगवान का नाम लेकर के जुए जीत की बारी गुहार लगाना है। जैसे ही इतना हो जाए कुछ देरों तक, जैसे 10 सेकेंड, 20 सेकेंड, 30 सेकेंड जैसे ही हो जाए, इस लौंग को क्या करें, रात को सोते समय उसी गिलास के पानी में रख करके पूरब वाले रूम के कोण के जगह पे रख करके रात को सो जाना है। ध्यान रहे, पूरब वाले रूम के कोण पे ही गिलास के साथ ये लवंग रहना चाहिए। जैसे ही रख दीजिएगा आप रात को सो जाइएगा। अगले दिन जैसे ही सुबह होगा, नहाने के बाल्टीन में उस पानी को इस लौंग को रख करके स्नान कर लेना है, नहा लेना है। फिर पानी कहीं भी चला जाए उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन लौंग को ध्यान रखें कहीं बहकर ही दहाने में, नाले में, नदिया में चली ना जाए। बस इसको चुपके से बस उठा लेना है। किसी भी कलर का कपड़ा हो, कागज हो, उसमें लपेट करके अपने पर्स पॉकेट में साफ कपड़े में रख लेना है, जो कि आज पहनने वाले हैं। जैसे ही इसको रख ले, आप क्या करें, उसी कपड़े को पहन करके आप अपने द्वार से क्या करें, प्रवेश करें, बाहर जाएं, फिर जहां भी मन करे, जहां भी इच्छा करे वहां जुआ खेलने बैठ जाए। फिर देखिएगा चमत्कार, उस जुआ में हमेशा आपका ही जीत होगा और आप जीत करके माले माल हो जाएंगे, रोडपति से करोड़पति बन जाएंगे, मैं दावे के साथ कहता हूँ।